नमस्कार, मैं हूं देबांजलि मोइत्रा। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ल्ड यूथ स्किल डे के मौके पर युवाओं को संबोधित किया। इस दौरान PM Modi ने कहा कि देश के युवाओं को ज्ञान के साथ-साथ हुनर भी सीखना चाहिए।
कुछ लोग नॉलेज और स्किल को लेकर के हमेशा कंफ्यूज में रहते हैं या कंफ्यूजन पैदा करते हैं। ऐसे लोगों को मैं हमेशा एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। आप बुक्स में पढ़ सकते हैं, यूट्यूब पर वीडियो देख सकते हैं कि साइकिल कैसे चलाई जाती है, साइकिल पर कैसे बैठना है, साइकिल कैसी होती है, कौन सा पुर्जा क्या काम करता है, कहाँ हैंडल पकड़ना है, कहाँ ब्रेक लगाना, सब उसमें आपको वीडियो में भी देखेगा। ये सब नॉलेज है। आपको नॉलेज है इसलिए आप साइकिल चला जाएंगे ऐसा गारंटी नहीं है, लेकिन वास्तव में एक्चुअल में जब साइकिल चलाना होता है तो स्किल की जरूरत पड़ती है। आपको ही खुद को धीरे धीरे आ जाता है और फिर आप अपनी मस्ती में भी साइकिल चलाते हैं, चलते रहते हैं, कोई तकलीफ नहीं होती है। जैसे जैसे आपने इस कला को सीख लिया, इस टैलेंट में आ गई, स्किल आ गई, आपको कभी दिमाग खपाना भी नहीं पड़ता है। और इस फर्क को समझना शासन से लेकर के समाज के हर स्तर पर बहुत जरूरी होता है।
इस मौके पर PM Modi ने कहा कि स्किल जिन युवाओं के पास है वो भविष्य निर्माण में काफी मदद कर सकते हैं। और इस कोरोना के समय ने तो ये बता दिया कि जिनके पास हुनर है वो घर से निकले बिना भी रोजगार कर सकते हैं।
Skill is something which we give to ourselves, which grows with experience. Skill is timeless. It keeps getting better with the time. Skill is unique. It makes you different from others. Skill is a treasure that nobody can take away. And skill is self-reliance. It is not only make one employable, but also self-employable. Skill की ये ताकत जो है इंसान को कहां से कहां पहुंचा सकती है। साथियों, एक सफल व्यक्ति की ये बहुत बड़ी निशानी होती है कि वो अपनी स्किल बढ़ाने का कोई भी मौका जाने न दे, इतना ही नहीं, मौका ढूंढता रहे। स्किल के प्रति अगर आप में आकर्षण नहीं है, कुछ नया सीखने की ललक नहीं है, तो जीवन ठहर जाता है।